Hey everyone, how are you all? Welcome to our channel sunil kumar creative hairstylist। और आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं lace braid hairstyle जो कि हम फोर्थ सेक्शन के साथ में बनाते हैं। सो, चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सो, पहले हम देखने जा रहे हैं कि हम इसको पहले विदाउट लेस बनाने वाले हैं, हाँ, ताकि आप लोगों को टेक्निक मालूम हो जाएगा कि आपने फोर्थ सेक्शन के साथ पहले ब्रेड कैसे बनानी है और उसके बाद हम लेस के साथ इसको हम कैसे कनेक्ट कर रहे हैं। वो आजकल चल रहा है ना ट्रेडिशनल या अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है कि आप ब्रेड्स के साथ में ब्राइडल पे या इंडो वेस्टर्न hairstyle के साथ में आप नाइस कॉम्बिनेशन करके इस ब्रेड का आप यूज़ कर सकते हैं और अलग-अलग तरह के front variation and back braid या साइड ब्रेड भी आप इसी पैटर्न में दे सकते हैं। सो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कैसे इसने होना है। सो, ये है हमारी आज की मॉडल जिसमें हम आप लोगों को बताने वाले हैं। सो फर्स्ट मैं यहाँ से आप लोगों को बताऊंगा पहले नॉर्मल, पहले आप कॉन्सेप्ट को समझो कि हम फोर्थ सेक्शन की ब्रेड बना कैसे रहे हैं। बहुत इजी और आसान तरीके में बताऊंगा आप सभी लोगों को, थोड़ा जूम करके दिखाऊंगा। ओके, सो अभी हम बना रहे हैं लेफ्ट में, माने बात। <clears throat> तो पहले क्या करना है, आपने एक सिंपल सा सेक्शन लेना है जो कि अराउंड हमने एक फिंगर थिक रखा हुआ है। अब इसको मैं चार सेक्शन में डिवाइड करूंगा, फोर इक्वल पार्ट में। सो हमने इसको फोर सेक्शन में डिवाइड करना है। वन, ये आपका one and just two, four section चाहिए हमें। So one and two and three and four. So ये फोर सेक्शन हमने डिवाइड कर लिए हैं एंड फोर सेक्शन की ब्रेड आप बनाएंगे। <clears throat> सी, सो अभी आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में चार सेक्शन है। तो आपने जो है ये बैक से स्टार्ट करना है या फ्रंट से स्टार्ट करना है, डिपेंड्स ऑन यू, आपके ऊपर निर्भर करता है। माने बात हम फ्रंट से स्टार्ट कर रहे हैं तो ये पहले वाले सेक्शन को आपने क्या करना है, इस वाले सेक्शन के ऊपर डालना है। ये बोलेगा ये अप आएगा, ठीक है, अप आ गया, तो ये मिडिल वाले सेक्शन के नीचे जाएगा, डाउन, ठीक है। और फिर अब यहाँ तक होने के बाद ये वाला सेक्शन, ये लास्ट है, ये नीचे है तो इसके ये ऊपर आ जाएगा बस। तो यहाँ तक आप इसको समझोगे कि हम इसको अप डाउन अप हमने इसको जस्ट प्ले किया है, समझ रहे हो? एक बारी फिर से बता रहा हूँ, समझ लो गौर से। सी क्या किया हमने, चार सेक्शन लिए हैं और चार सेक्शन में हमने इनको देखो सिंपली जो पहले वाला सेक्शन है उसको या तो डाउन या अप एक ही जगह पे आप प्ले करोगे। अभी हम कर रहे हैं ऊपर, सो पहले वाला सेक्शन दूसरे वाले सेक्शन के ऊपर गया तो पहले अप हो गया, फिर तीसरे वाले सेक्शन के नीचे डाउन और फिर फोर्थ वाले के अप चले जाना है। बस अब इनको हमने पकड़ लेना है। अब देखो इधर से ये आपका लेफ्ट पार्ट है इधर से और ये मेरा राइट हैंड। अब राइट साइड से ये सेक्शन देखो नीचे है तो ये मिडिल वाले के ऊपर जाएगा और फ्रंट वाले के नीचे चले जाएगा, ये नीचे आ गया, ठीक है।
अब फिर अगेन अभी देखो कंडीशन क्या है, ये नीचे है सेक्शन, ये नीचे है ना, और अब इसकी बारी है उधर जाने की। सो ये अभी ऊपर है तो ये मिडिल वाले के नीचे जाएगा और ये लास्ट सेक्शन है इसके ये ऊपर चले जाएगा। सी, तो इट्स अप डाउन फिर अप। अभी देखो ये लास्ट कॉर्नर वाला सेक्शन किधर है, डाउन है, तो ये इसके ऊपर जाना है एंड then इस वाले सेक्शन के नीचे जाना है। तो अप डाउन अप ऐसे आपने ही ऐसे ही कंटिन्यू करना है। अब इधर वाले सेक्शन के बारे ये ऊपर है तो ये डाउन और ये इसके ऊपर, फिर इधर से ये डाउन है तो इसके ऊपर और इसके नीचे। अभी देखो ये ऊपर है, इस सेक्शन के ये ऊपर है तो ये मिडिल वाले के नीचे जाएगा और लास्ट वाले के ऊपर आएगा। अब लास्ट वाला सेक्शन नीचे है तो ये मिडिल वाले के ऊपर जाएगा, नीचे था तो ऊपर गया और ये इसके एक बार ऊपर आ गया तो फिर नीचे जाएगा, ठीक है। अब लास्ट वाला सेक्शन इधर से देखो आप, तो ये ऊपर है तो ये इसके नीचे जाएगा और लास्ट वाले सेक्शन के ऊपर जाएगा। सो ये कॉन्सेप्ट है फोर्थ ब्रेड को बनाने का, सी ए बनते चले आई है और बाद में हम ये सेक्शन एड ऑन करेंगे इसके साथ। अभी मैंने जस्ट आपको कॉन्सेप्ट बताया फोर्थ सेक्शन की ब्रेड आपने कैसे बनानी है। लास्ट में हमने इसको बना के ऐसे एंड पे पकड़ना है, इसको कॉर्नर से कॉर्नर से आप स्प्रेड करेंगे ये हल्के हाथ से, और इसको थोड़ा आप वाइडर प्रेजेंट करेंगे, जितने भी आपको ये वाइडर प्रेजेंट करनी है थोड़ा सा आप स्प्रेड कर देंगे इसको, थोड़ी सी हैवी लगेगी, ब्रॉड लगेगी और सुंदर दिखेगी। सी सो अभी आपने ये बीच बीच में देखो आपका ये मिडिल सेक्शन है और यहाँ यहाँ से हमने इसको स्प्रेड कर दिया है। सो ये आपकी फोर्थ सेक्शन की ब्रेड है जो लेटेस्ट ट्रेंडिंग पे अभी फ्रंट वेरिएशन पे आप Lace braid के साथ में या लेस सेक्शन के साथ में आप बनाते हैं। आया समझ में? सो ये कॉन्सेप्ट है इस फोर्थ सेक्शन की ब्रेड को बनाने का। अब हम इसको लेस के साथ में भी देखते हैं, तो हम यहाँ पे इस पोर्शन में इसको लेस के साथ में बनाते हैं, ठीक है। आया समझ में? इसको नहीं समझ में आया तो गौर से देखना, ये सिर्फ कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए कि हम कैसे कर रहे हैं। तो इधर वाला सेक्शन डाउन फिर अप फिर डाउन, ठीक है, ऐसे हम चलेंगे। अब यहाँ से देखते हैं, इसको छोड़ दिया मैंने, ये आपको समझ में आ गया होगा। Now will work with the braid, ठीक है। अब हम सॉरी लेस, लेस के साथ में अब हम काम करेंगे। सो समझ लो, यहाँ से भी हमने चार सेक्शन लेने हैं। सो पहला मुझे लेस को यहाँ अटैच करना है, तो लेस को कैसे अटैच करेंगे हम? सो मैंने पहला सेक्शन ले लिया जो मैं वन फिंगर का लेने वाला हूँ। इसको मुझे थोड़ा सा यहाँ पे बैक कॉम कर लेना है ताकि ये थोड़ा सा वॉल्यूम के साथ में प्रेजेंट हो। दूसरा लेस मुझे यहाँ पे अटैच करना है, लगाना है। सो यहाँ पे मुझे एक सेक्शन ले लो आप, कोई सा भी सेक्शन ले लो, जस्ट अटैच करना है मुझे। तो मैंने एक छोटा सा सेक्शन ले लेना है, इतना सा, और इसको मुझे रूट एरिया पे बैक कॉम कर देना है। अब ये बैक कॉम मैं थोड़ा सा जस्ट ग्रिप के लिए कर रहा हूँ और हमने ले लेना है इसमें लेज। सो लेज लेंगे हम, अब लेज लेंगे हम। इस लेज को इस सेक्शन में आप चाहे तो यहाँ पे बैक कॉम करके बॉपिन भी लगा सकते हैं और चाहे इसके साथ में इसको आपने बांध देना है। सो सिंपली हम इसमें एक नॉट सेटिंग कर लेते हैं। एक आपने इसको ऐसे नॉट बना लेना है, बिल्कुल पॉइंटेड सा। और जो ये सेक्शन है, ये मैंने गोल करके इसको बांध लिया। इस सेक्शन को आपने इसमें बांध देना है बेसिकली। तो हम इसमें इसको बांध देंगे। तो यहाँ पे हम सिंपल सा एक नॉट इस सेक्शन पे रूट एरिया पे आप लोगों ने लगा देना है। तो सिंपली मैं इसको बाइंड कर रहा हूँ, सिंपल नॉट लगाना है। एक बार इसको बांध दो जस्ट फॉर द ग्रिप के लिए, बस बहुत छोटा सा, बहुत ज़्यादा लेंथी नहीं देना है आपने। और रूट एरिया पे हम इसको जस्ट बाइंड कर देंगे टाइट करके। तो ये ग्रिप हो गई, यहाँ से रूट से ये प्रेजेंट होगा। और इसको बैक कॉम कर दो। तो बैक कॉम करके हमने उसको जस्ट पहले बांधा और बैक कॉम करके हमने उसको जस्ट लॉक भी कर दिया। थोड़ा सा वहाँ पे स्प्रे कर दो आप। अभी किसी हेयर के साथ में हमने अटैच कर लिया है, कोई पिंस दिखेगी नहीं। बस अब इसी के साथ में हम इसको इसी वे में हम इसको प्ले करने वाले हैं और ये इसको छुपा देना है। अब यहाँ से हमें जो है समझ लो यहाँ चार लिए थे और तो यहाँ भी हमने चार सेक्शन लेने हैं, बट वो चार सेक्शन जो है उनमें से एक सेक्शन किसका है, लेस का। ये लेस लेना है हमने एक सेक्शन में। सो यहाँ से मैं थ्री एक थ्री पार्ट में इसको डिवाइड करूँगा, वन और ये मेरा मिडिल वाला और ये मेरा थर्ड, फोर्थ सेक्शन ये मेरा लेस रहेगा। अभी मेरे पास फोर्थ सेक्शन है ये लेस के साथ में, समझ रहे हो, one two second lace third and fourth. तो पहले वाला सेक्शन हम ऊपर चलें अप, तो ये इस सेक्शन के ऊपर गया तो लेस के नीचे जाएगा और लेस ऊपर आ जाएगी, और तो नीचे गया तो इस सेक्शन के ये ऊपर जाएगा। समझ में आया, अप डाउन अप हो रहा है यहाँ पे। नेक्स्ट अभी देखो कोने का सेक्शन देखना है। देखो ये पहला सेक्शन ऊपर गया, लेस के नीचे गया और फिर लास्ट वाले के ऊपर आ गया। ठीक है, लेस बीच में ही है, मिडिल पॉइंट पे ही है। नेक्स्ट आपने देखना है कोने का सेक्शन, ये डाउन है, सो डाउन से ये लेस के अप आएगा, ऊपर आएगा और लास्ट ये फ्रंट वाला सेक्शन है इसके नीचे जाएगा। अब आपने ये ऊपर जा रहा है तो यहाँ से सेक्शन को एड ऑन करना है। सो यहाँ से हम सेक्शन को एड ऑन कर लेंगे इस सेक्शन के साथ में, और इन दोनों को आप अच्छे से मर्ज करोगे कॉम करके, ताकि बाद में जब आप इसको स्प्रेड करें तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो।
अब ये सेक्शन ऊपर है तो ये लेस के नीचे जाएगा और अगेन लास्ट वाले सेक्शन के ऊपर जाएगा। सो ये लास्ट वाला सेक्शन है, इसके ऊपर जाएगा, बट ये अकेला नहीं, पीछे से भी आपने इसको हेयर मर्ज करना है डाउन पॉइंट वाले सेक्शन पे। सो इसको भी आप कॉम करेंगे अच्छे से। सो ये डाउन गया और दैट्स इट. ये डाउन है तो लेस के फिर ऊपर आएगा ये ऐसे, और लास्ट वाले सेक्शन के फिर नीचे जाएगा, दैट्स इट. सो ये अप डाउन अप हम कर रहे हैं इसको। अगेन ये लास्ट वाला सेक्शन ऊपर जा रहा है तो यहाँ से अगेन हम एक सेक्शन को एड ऑन करेंगे, इसके ऊपर मर्ज कर देना है। यहाँ से आप इसको कॉम कर लें, नीट एंड क्लीन कर लें। यहाँ से आप लेस ऐसे उठाएंगे तो वॉल्यूम एंड लाइंस वर्क आपका प्रेजेंट होगा। सो अभी देखो, नोटिस करो आप लोग कि ये पहला सेक्शन जो है ये ऊपर है, तो ये लेस के, ये फर्स्ट सेक्शन के ऊपर है तो लेस के ये नीचे जाएगा और फिर लास्ट सेक्शन के ऊपर हो जाना है इसने। अब लास्ट सेक्शन ये है हमारा, तो ये नीचे है, तो यहाँ से भी हमने एड ऑन किया बैक ऑफ द पॉइंट से हेयर को, जस्ट here. एक बार आप कॉन्सेप्ट समझ जाओगे। सी ये डाउन है तो लेस के फिर ये ऊपर आएगा और नेक्स्ट सेक्शन ये है तो इसके नीचे जाएगा। ये देखो, अब देखो फिर लास्ट वाला ये सेक्शन है तो ये अभी इस सेक्शन के ऊपर है, यहाँ से हमने एड ऑन किया सेक्शन, फिर इसको आप क्लीन करेंगे, अगेन मर्ज करेंगे उस सेक्शन के साथ। अभी देखो प्रेजेंट सिचुएशन क्या है, ये नीचे है, ये ऊपर है, तो नेक्स्ट सेक्शन मीन्स लेस के ये कहाँ जाएगा, नीचे जाएगा। ठीक है, एक बार डाउन हो गया है, नीचे आप ले गए इसको। अब इसकी बारी ऊपर जाने की है, सो ये लास्ट सेक्शन है, इसके ऊपर जाएगा, दैट्स इट. अब हेड शेप के हिसाब से आपको घूमना भी है। सो यहाँ तक हमने इसको बनाया, अब हम मूव करेंगे यहाँ से यहाँ की तरफ, तो अब पीछे के सेक्शन एड ऑन नहीं होंगे, ये लास्ट सेक्शन जो है हम एड ऑन कर रहे हैं यहाँ से। सो ये यहाँ से पीछे से सेक्शन लिया और ठीक इसको खींच दिया, देखो ये नीचे वाले सेक्शन के साथ मर्ज कर दिया। अभी प्रेजेंट सिचुएशन देखो क्या है, ये सेक्शन ऊपर है, ये सेक्शन नीचे है, तो नीचे है तो ये लेस के ऊपर आएगा, तो लेस को ऊपर आ गया है। नेक्स्ट पहले ऊपर गया तो इस सेक्शन के नीचे आना चाहिए, सो इसको हमने इसके नीचे रख दिया है। अब सिचुएशन देखो, कंडीशन क्या है, अगेन यहाँ पे अब पीछे की तरफ जाएंगे हम, मुड़ जाएंगे। सो ये सेक्शन ऊपर है तो अब लेस के नीचे जाएगा, बट यहाँ से हमने एड ऑन भी करना है। सो यहाँ से आप एड ऑन करेंगे अगेन। अब मर्ज करने के बाद इसने लेस के कहाँ जाना है, नीचे, ये सेक्शन के ऊपर है तो लेस के नीचे जाएगा।
और फिर लास्ट सेक्शन के ऊपर चले जाएगा। साथ साथ में हम बैकवर्ड की तरफ जाएंगे। अब ऊपर से कोई भी हेयर मर्ज नहीं होगा, एड ऑन नहीं करेंगे, अब फ्रंट फ्रंट से आप बनाते जाएंगे। सी द प्रोसीजर आप राइट now. अभी आप सेम फिर देखो, ये लास्ट किधर है, ऊपर सेक्शन है और नीचे वाला एक कॉर्नर वाला सेक्शन नीचे है। ये लास्ट सेक्शन है नीचे है, तो अभी लेस के ऊपर जाएगा, तो लेस के हमने ऊपर रखा इसको और फ्रंट फ्रंट सेक्शन का जो फर्स्ट सेक्शन है इसके इसको नीचे रखा। बस अब इसमें फिर हम एड ऑन करेंगे यहाँ से। सो ये एड ऑन करना है, इसको मर्ज करना है और फिर देखो अभी ये सेक्शन ऊपर है, ये सेक्शन नीचे है, ये ऊपर है, तो ऊपर है तो ये लेस के नीचे जाएगा और लास्ट सेक्शन के ये ऊपर जाएगा। लेस के नीचे तो लास्ट सेक्शन के ऊपर आ गया है। अभी फिर समझो ये लास्ट सेक्शन ये वाला है, अभी नीचे है तो ये लेस के ऊपर आना है, साथ साथ में हम पीछे जाएंगे और फ्रंट सेक्शन के ये ऊपर गया है तो नीचे जाएगा यहाँ। फिर यहाँ से आप सेक्शन डाउन करेंगे। अब बैकवर्ड की तरफ जा रहे हैं तो ये थोड़ी लेंथी होते चले जाएंगे, आप इसको लूज़ करके स्प्रेड भी कर सकते हो। दैट्स इट. अभी ये ऊपर है तो लेस के नीचे जाएगा और लास्ट वाले के सेक्शन के ऊपर जाएगा। ऐसे ही लास्ट वाला सेक्शन नीचे है तो लेस के ऊपर और फ्रंट के नीचे। बस ये सेक्शन फिर आपने एड ऑन किया, कॉम करना है, जस्ट इसको लेस के नीचे चलना है और लास्ट सेक्शन के आप ऊपर आ जाओगे। दैट्स इट. थोड़ा कंट्रोल कर रहे हैं, हेड शेप के हिसाब से गोलाई में घूम रहे हैं हम। अभी ये नीचे है सेक्शन तो ये लेस के नीचे जाएगा, ऊपर जाएगा, सॉरी नीचे है तो लेस के ऊपर और लास्ट वाले सेक्शन के नीचे। बस अब ये लास्ट सेक्शन जो आपने फ्रंट से है इसको भी पीछे खींच देना है, थोड़ा सा फ्लफी रहने दो उसको। ये इस सेक्शन के ऊपर है तो ये लेस के नीचे जाना है और लास्ट सेक्शन के ऊपर जाना है। बस अभी देखो ये नीचे है तो लेस के ऊपर से जाएगा, फ्रंट सेक्शन के नीचे जाएगा। ये समझ लो अप डाउन अप हो रहा है, ये अप है तो लेस के नीचे डाउन और लास्ट सेक्शन के ऊपर अप गया। अभी लास्ट सेक्शन डाउन है तो लेस के ऊपर अप और फिर फ्रंट सेक्शन के नीचे डाउन। सो ये ऊपर है तो लेस के नीचे डाउन और लास्ट सेक्शन के ऊपर अप। फिर लास्ट सेक्शन देखो ये वाला सेक्शन जो मैंने यहाँ पकड़ा है ये घूम के यहाँ आ रहा है तो नीचे है तो लेस के ऊपर हो जाएगा और लास्ट सेक्शन के ये वाला सेक्शन नीचे आ जाएगा। बस तो this is the concept basically for making this kind of lace braid. ये ऐसे आपने करना है, continue till the edges point, यहाँ तक हम इसको बना लेंगे। यस, रिमेनिंग पार्ट को आप बैक पॉइंट पे घुमा देंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपका पफ होगा, अभी हमने इसको जस्ट बैक पॉइंट पे नॉर्मली रोल कर दिया है।
ऐसे ही बस आप इसको घुमा देंगे। यहाँ पे काइंड ऑफ बैक पॉइंट पे आप पोनीटेल बांध सकते हो, कुछ भी आप यहाँ पे डिज़ाइन आप क्रिएट कर सकते हो। इसको थोड़ा सा लेस को हम बड़ा ही रखेंगे, ये सो आपके हेयर भी छुप जाएंगे, आपका डिज़ाइन आ जाएगा टॉप पॉइंट से। जितना आप इसको हैवी दिखाना चाहते हो डिपेंड्स करता है आपके ऊपर। यहाँ पे आप पोनीटेल दे दो, कर्ल्स दे दो। अब इसको जो है हम थोड़ा थोड़ा स्प्रेड आउट कर सकते हैं, खींच सकते हो आप इसको थोड़ा थोड़ा दोनों तरफ से, आप ये डाउन, ये अप, ये डाउन, ये अप, ये डाउन, ये अप, ये डाउन। अगर आप इसको थोड़ा सा वाइडर एंड ब्रॉड दिखाना चाहते हो तो ऐसे, तो थोड़ा थोड़ा स्प्रेड कर देना है आपने, ताकि ये थोड़ी सी फ्लैटर विड्थ में लगे, चौड़ाई नज़र आए इसकी। सो हमने दोनों तरफ से इसको ऐसे अप डाउन अप डाउन खींच देना है। That's it, yes, it's looking beautiful. So बीच में आपने ऐसे लेस को एड ऑन करना है। अब यहाँ से भी आपने सेम लेस के साथ में आप इधर बनाओगे, सो ये वाला भी सेम कॉन्सेप्ट के साथ में यहाँ रहेगा जो कि आप बनाओगे। दोनों को आपने बैक पॉइंट पे कंबाइन कर देना है। माना यहाँ से भी हम ले जाते हैं। अब आप लोगों को टेक्निक मालूम चल गई है। सो ये दोनों आपने पहले ये बनना है हमारा, फिर आपका राइट वाला बनेगा और फिर आपने बाकी दोनों हेयर को बैक पॉइंट पे आप कनेक्ट कर लेंगे। तो आप लेस से ही इसको बाइंड अप कर लो, बांध दो। So this is the way to make this kind of, basically ये फ्रंट पोर्शन हमें आप लोगों को बताना था। बैक पे आप सब लोग अपने अपने हिसाब से कम कर सकते हो। बैक में आप इसको बन बना सकते हो, ओपन कर्ल्स दे सकते हो, पोनीटेल दे सकते हो। सो बेसिकली हम आप लोगों को फ्रंट वेरिएशन इसका बता रहे थे कि कैसे आपने इस Lace braid को बनाना है। अब ये बैक पॉइंट पे हम थोड़ा सा रैंडमली घुमा रहे हैं कि ताकि ये बुरा ना लगे बस। सो, पूरा हेयर स्टाइल जो है आप पीछे कर्ल्स करके या इसका आप इतना तक ही दिखाना है तो लेस को आप कट कर सकते हैं और बैक में आप मल्टीपल ऑप्शन है आपके पास, आप बन बना लो, कर्ल्स बना लो, डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप क्या प्रेजेंट करना चाहते हो क्लाइंट को। Yes, this is the beautiful look. So ऐसे आपका जो है वो आउटकम रिजल्ट आएगा विथ Lace braid के साथ में। और इधर इसका कॉन्सेप्ट है इसका जो हमने आपको पहले बताया विदाउट लेस, ठीक है। तो पहले आप लोगों ने 4th stand braid को सीखना है, वो भी आप विदाउट लेस के ट्राई करें पहले, तो आप समझो कि हम उसको कैसे कर रहे हैं। सो बेसिकली लास्ट वाला सेक्शन अप डाउन अप हो रहा है, ये भी अप डाउन अप हो रहा है, ये आप माइंड में बिठा लो।
वीडियो को बार बार देखना, अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो मैनिक्विन को लो और सेम टाइम जैसे मैं अब बोल रहा हूँ वैसे आप रिपीट करो तो आप लोगों को एग्जैक्टली आपका सिमिलर वे या सिमिलर ब्रेड आपका बन जाएगा। बट वीडियो को थोड़ा सा आपको पॉज करना पड़ेगा इन बिटवीन इसको अंडरस्टैंड करने के लिए। एक बार समझ में आ जाएगा और दो तीन बार आप प्रैक्टिस कर लोगे तो ये माइंड में बिल्कुल सटीक बैठ जाएगा आप लोगों के। सो होप सो दोस्तों, this is the front variation, kind of front variation. यहाँ पे आप पफ एंड लाइंस दे सकते हैं अपने क्लाइंट्स को और कोई भी आप इंडो वेस्टर्न, ट्रेडिशनल या ओपन हेयर स्टाइलिंग भी आप इसमें बना सकते हो। सो, ये था हमारा आज का lace braid hair style. Hope so आप लोगों को टेक्निक समझ में आई होगी। 4th stand braid with lace कि इसको कैसे आपने अटैच करना है और कैसे आप इसको बनाएंगे अपने क्लाइंट्स के ऊपर। सो ओके दोस्तों, ये था हमारा आज का lesson lace braid hair style front variation. So video अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ में और उन सभी लोगों को जिनको भी हेयर स्टाइलिंग सीखनी है। नेक्स्ट हेयर स्टाइल आप लोग कौन सा देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, नीचे कमेंट्स बॉक्स पे ज़रूर मेंशन करें। जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, जो भी आपके डाउट्स हैं, please just let me know in comments box. So next video हम उससे रिलेटेड बनाएंगे ज़रूर एंड ज़रूर, एंड देखेंगे कि आप लोगों के क्या-क्या क्वेश्चंस हैं, हेयर स्टाइलिंग में आप लोग कहाँ प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, तो नीचे हमें कमेंट्स बॉक्स पे बता के ज़रूर मेंशन करें कि आप लोग कहाँ प्रॉब्लम फेस कर रहे हो और नेक्स्ट वीडियो आप किससे रिलेटेड देखना चाहते हो। सो ये था हमारा आज का लेसन। न्यू वीडियो में मुलाकात होगी। एंड आप अगर हमारे चैनल पे नए आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आइकन बेल जो नोटिफिकेशन बेल है उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। इससे अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी कि जो भी नया वीडियो आएगा वो आप लोगों को सबसे पहले दिखाई देगा। सो, मिलते हैं न्यू लेसन में नई स्टाइलिंग के साथ में। तब तक अपना ध्यान रखें और आप सभी लोगों का प्यार एंड सपोर्ट ऐसे बनाए रखेगा। तो till then see you soon, bye bye, take care, bye bye.